दो दिन के दौरे पर जमू कश्मीर पहुंचे ग्रह मंत्री राजनाथ सिंग ने गुरुवार को सब ही लोगों से कश्मीर में शांती के अपील की और कहा कि बच्चों के हाथ में पत्थर नहीं कम्प्यूटर पकड़ाओ महभूबा मुफती ने कहा कि पिच्चानवे प्रतिशत कश्मीरी शांती चाहते हैं दौरे के दूसरे और आखरी दिन गुरुयमंतरी राजनाथ सिंग ने राजनीतिक दलों और सिविल सोसाइटी के सदस्यों से मुलाकात की राजनात सिंग सियम महभूबा मुफ्ती से भी मिले राजनात ने कश्मीर के युवाओं के हाथ में पत्थर थमाने वालों पर निशाना साधा 17 साल, 18 साल, 15 साल, 20 साल के नौज़वाओं उनके हाथों में कंप्यूटर, कलम, भुक सोनी चाहिए महभूबा मुफ्ती ने भी कहा कि 95 प्रतिशत कश्मीरी शान्ती चाहते हैं लेकिन 5 प्रतिशत लोगों को ये मनजूर नहीं 95 परसंट कश्मीर के लोग पीसफुल मीन से हल चाहते हैं, डायलॉग से चाहते हैं मगर 5, मगर 5 परसंट क्योंकि बदकिस्मिती से जो मिस्क्रेंट्स हैं हमारे बच्चों को शील्ड बना के फोजू कैंपस में हमला करवाते हैं कॉंग्रेस ने केंद्र सरकार की पहल का स्वागत किया कश्मीर के बड़े हिस्से में कर्फ्यू का आज 48 दिन है घाटी में अभी भी मोबाइल इंटरनेट पर पूरी तरह से पाबंदी है कई इलाकों में पब्लिक ट्रांसपोर्ट के साथ दुकाने प्राइवेट आफिस, स्कूल कॉलेज और पेट्रोल पंप भी बंद है हिंसा में 65 लोगों की मौत हुई है, दो जवान शहीद हुए है, करीब 8000 लोग घायल है अलगाववादी नेताओं ने कश्मीर में बंद 25 अगस से बढ़ा कर एक सितंबर कर दिया है बीरो रिपोर्ट के साथ मोहित प्रेम शर्मा जी मेडिया